नमस्कार सांतियों आप सभी का स्वागत है हमारे युट्व चैनल स्मार्ट कर डिजानिंग में आज की इस वीडियो में रेंच की टूडी डेप्टिंग की ठेक्टिस करेंगे इस रेंच को किस तरह से बना सकते हैं इसके पूरे मेथड को हम एक्स्प्लेंड करेंगे सबसे इस पहले हम द्राहिंक को समझेंगे कि किस पॉरिच को समय में त्यार कर सकते हैं तो हम द्राहिं को किस पॉंत रेडिaison करेंगे इसके लिए हमें एक व्यट से अरिज्ट का लाइन से अरिजनल राइन चाहिए होगा और वयक्ष प्वाइड को वाधन हाई लाइन डॉंकल ऑम यह से से सिरीख तरएंगे लिय्ए кажना आप चर्थ फीथीर है अंगल में और लाँंच होगा ब्लाइंगी तो मियूंत प्रिंगी कीबोर्ट चे टैब ट्रेश करेंगे और 15 डिग्री इंटर कर देंगे हमारा इवाल लाइन ड्राव हो जाएगा अब हमें इस लाइन को दिखाने के लिए बैट का लाइन से 50 डिग्री का एक लाइन क्रेट करना होगा इसके लिए हम इसी लाइन को रोटेट कर देंगे 50 डिग्री एंगल में कॉपी क्रेट करेंगे इसके क्लिक कर लेते हैं और वो इंटर करेंगे इसका मीड़ पॉइंट देंगे यहां से नीचे कॉपी दीख रहा है कॉपी क्लिक कर देंगे त्योंकि हमें इ के वाली लाइन चाहिए जिसके डिस्टेंस है 24 mm 24 mm दिया हुआ है तो मिड्ल लाइन हमारी दी हुए है इस्स से हमें 12 mm उपर की और नीचे की और और बारे यम्म चाहिए तो हम औप्षेट कर लेते हैं इस लाइन को ऑफचेट कर लेंगे ऑफचेट करने के लिए किवोड से ओ इंटर करेंगे 12 mm डला हुआ है, उपर की ओर, नीचे की ओर, यह हो जाएगा, यह लाइन, हमारे यह लाइन और यह लाइन रहो गया, अब यह लाइन के लिए हमें इस midpoint से 24 distance है, तो हमने जो line create किया तो उसे 24 mm में offset कर लेंगे, एंड हमारी arc का जो radius है 14 mm है, इसका reference line लेने के लिए, इसे भी हम offset कर लेंगे, 14 mm में, तो हमें दो line offset करना है, तो, वो, एक 14 में करना है, 14 डालके, offset कर लेंगे, और दुबारस क्लिक करेंगे इस पर और फिर से आजागा हमने distance डालके, तो आप 24 डाल देंगे, यह हमारा line हो जाएगा, अब यह हम internal portion की वाली arc चीज, इसकी radius है 14 mm, और इसका center point है, यह जो हमने reference line offset किया था, उसी फिर, circle लेंगे, और यहां से 14 mm का एक circle रोक कर लेंगे, अब हमारा जो extra portion है, उसे हमारा हम से trim कर लेंगे, कि वह हमें required नहीं है, तो हम trim करेंगे, यह हमारा trim हो जाएगा, हमें सिर्फी arc की ज़रूरे कर दिशे हम रख लेंगे, अब हमें outer portion बनानी है, जिसमें 3 arc दीवें, एक 30, radius में, एक 16 radius में, एक 14 radius में, हमें 2 radius का center point दिखाई दे रहा है, एक यह है, और यह एक यह है, और यह 16 mm radius का center point दिखाई नहीं दे रहा है, सबसे पहले हम यह वाले दो radius का circle रोक करेंगे, एक 30, एक 14, 30 mm का radius ड्रॉ करना था, जिसका mid point, center point यह था, और एक 40 mm का radius ड्रॉ करना था, जिसका center point यह था, अब हम extra portion को यहां से trim कर लेंगे, अब माउस की middle button से drawing को zoom in और zoom out कर सकते हैं, तो zoom करके यह drawing को आप trim कीजिए, यह हमने trim कर लिया है, अब हमें यह 16 mm का radius दिख रहा था, इसे हम फ्लेट कर लेंगे, फ्लेट करने के लिए फ्लेट क्लिक करेंगे, नीचे radius प्लेट कर लेंगे, और radius डाल देंगे 16 mm, हम इस पिर क्लिक करेंगे इसी हमारा इस इंटरफ्रेस करेंगे इस पिर कुंग इसके हमारा हो हो जाएगा अभी से हम भी द्वारा से थिन कर लेंगे यंचर अब हमें ये लाइन और ये लाइन रिकॉर्ड नहीं है इसे भी हम किरेज कर रहेते हैं ये वाला हमारा पूर्शन बन जाएगा अब हमें बनाना है ये वाला पूर्शन तो इसका सेंटर पॉइंट लेने के लिए इस सेंटर पॉर्शन से हमारी डिस्टेंस है 180 mm लाइन को हम 180 mm में सब्सक्राइब अब्शेट कर लेते हैं वह लेंगे अब डिस्टेंस डाल देंगे अब्शेट कर लिए हमारा मिडिल पॉइंट सेंटर पॉइंट मिल जाएगा अब ड्राइंग में हम देखेंगी एक बाइट का लाइन हमारा मिल गया एक 50 डिगरी में और जेन्टर लाइंच 50 डिगरी पे एक लाइन है तो से हम ड्रॉ करेंगी तो यहां से चेंटर पॉइंट पे क्लिक करेंगे टैप दोस्तों आपको दिख रहा होगा यह पूड़ा 180 डिगरी में है और हमें इस बाइन से नीचे की और 15 डिगरी लेना है तो हम उसे काउंट कर देंगे तो हो जाएगा हमारा 195 टाइप पेस्ट करके 195 यह हमारा 15 डिगरी पे क्रिएट हो जाएगा अब हमें यह वाली लाइन के लिए बैटकर लाइन से 15 डिगरी एम एम पे एक लाइन क्रिएट करना होगा तो क्रिएट कर लेते हैं हम इसी लाइन को रोटेट कर देंगे क्रिएट करेंगे और वो इंटर कर लेंगे इसकी मीट पॉइंट पेट करेंगे क्रेंगे इसलिए हम क्रिएट कर लेंगे और 50 इंटर करके रोटेट हो जाएगा इसकी और इसकी डिस्टेंट 27 एम एम है इसे हम 27 एम में आपसेट कर लेते हैं कि हमने आपसेट कर लिया और इसे भी आपसेट कर लेंगे तेरा दर समलो पांच के में में उपर की हो और नीचे की हो यह हमारा आपसेट हो जाएगा हमने यह लाइन और यह लाइन भी ड्रॉक कर लिया है अब हम यह वाली आर्क रो करना है 27 ड्रेडियस में जिसकी मीट पॉइंट दी हुई है यह तो हम यहां से सर्किल लेंगे और इस पर 27 लिएम हम का सर्किल रो कर लेंगे जो हमें रिकॉयड नहीं है उसे हम ट्रिम कर लेंगे ट्रिम करना बहुत जरूरी है ताकि हम लाइन पहिंचानने में प्रॉब्लम ना हो अब हमें आउटर पोर्शन बनाना है इसमें तीन आर्क दी हुए हैं एक दिया हुआ है सिस्टीनमें का एक दिया हुआ है एक थर्टिफोर र्यडियस का एक होटी त्रीदेएस का इस चिल्टी 43 यहां से इंटर 34 जिसकी में सेंटर पॉइंट यह यह हमारा क्रियेट हो जाएगा अब में जो लाइन रिक्राइड ने विसे हैं ट्रिम कर देंगे यह हमें रिक्राइड नहीं था जों कर सकते हैं दोस्तों जों कर केच्छेस देख लीजिए और ट्रिम कर दीजिए टाकि जो लाइन हमें जरूरत नहीं हो बिलकुन ना रहे ड्राइंग में अब हमें यह लाइन भी रिक्राइड नहीं है तो इन्हें हम कर लेंगे अब हमें यह लाइन बनाने है जिसकी डिस्टेंट 20 mm में है और यह मीड़ लाइन से 10 mm में है इसे भी हम आपसेट कर लेंगे इसे उपर की ओर नीचे की ओर अब हमें इसका फ्लेट करना है इसे जिसकी रेडियस की हुए है 45 mm 20 mm तो हम इसे फ्लेट कर लेंगे यहां से फ्लेट लेंगे यहां से रेडियस डालेंगे 45 mm इंटर कर देंगे और इस पर क्लिक करेंगे फिर से इंटर कर लेंगे और यह हमारा क्लिक हो जाएगा अब हम यह बाले फ्लेट करना है इसको फ्लेट करने के लिए भी हमें 20 mm की रेडियस यह तो फ्लेट पर देंगे रेडियस पर क्लिक करेंगे 20 डाल कर इंटर कर देंगे यह द्रौ जाएगा यह भी द्रौ जाएगा वह में जो नहीं है उसे हम ट्रिम कर लेंगे दोस्तों हमें एक 60 mm की जोवार चाहिए था वह हमने अभी ड्रौ नहीं किया है तो रो कर लेते हैं इसे हम फ्लिट लेकर ही ड्रौ कर सकते हैं और रेडियस डाल देंगे 60 mm इस पर क्लिक करेंगे इस प्ले हमारा जाएगा और ट्रिम कर लेंगे जो हमें रिक्वाइड नहीं है तो हमें रेज कर लेते हैं यह लाइन यह में रिक्वाइड नहीं है इसे हम आशानी से रेज कर सकते हैं अब हम यह वाल इलाइन चाहिए होगा जिस सब्सक्राइड हम इसका मिडिल पॉइंट देखेंगे इस जैसे कि इस पॉइंट इस पॉइंट की डिस्टेंस 80 mm है तो इसका हाफ लेंगे 94 mm तो हमें मिडिल लाइन मिल जाएगा तो इस बाइल लाइन को हम आप सेट कर लेते हैं 94 mm में यह हमारा मिडिल लाइन मिल जाएगा अब यह मिडिल पॉइंट से जैसे 100 mm इसकी और इसकी डिस्टेंस है इस पॉइंट यह जो पॉइंट है और यह पॉइंट जिसकी डिस्टेंस है 100 mm तो जो हमने मिडिल पॉइंट लिया है उससे 50 mm इस साइड और 50 mm इस साइड पे हम उससे उपसेट कर लेंगे 50 डाल कर अपसेट कर लेते हैं हमें यह वाले लाइन मिल जाएगी अब हम यह वाले लाइन को और यह वाले लाइन को पाने के लिए नीचे इसे 5 mm में आपसेट करेंगे और इसे भी 5 mm में आपसेट करेंगे आपसेट हो जाएगा यह हमारा रिक्वार्मेंट नहीं है अब हम इरेज कर लेते हैं जैसी यह वाले में जरूरत की नहीं है अब हमें यह लाइन है रिक्वार्मेंट नहीं है तो हम इसे इरेज कर लेते हैं अर्थमोन को अफ कर लेंगे दोस्तों यह लाइन यह वाल लाइन यह वाल लाइन हमें इन लाइनों को संटर मार्क में देना है इसलिए हमें बाइ लेयर पर जाएंगे और यहां से अधर पर जाएंगे हमें डॉट जो हमारी लाइन है वो कम डॉट पर दिखाए दे इसलिए हम इसको चेंज कर लेंगे इसे हम इसके हम जो है 0.2 कर लेंगे और यहां पर लोट से जाएंगे यहां पर सेंटर लाइन हम चूच कर लेंगे यह हमारा सेंटर लाइन पर ओके कर लेंगे यह ओके हो जाएगा अब इस पर क्लिक कर लेंगे इन समय जिनको हमको सेंटर लाइन देना है और यहां से सेंटर वाले option को चूछ कर लेंगे इसका color change करने के लिए यहाँ जाएंगे और हम यहाँ से green color कर लेंगे तो हमारा color भी हो जाएगा अब हमें dimension देना है यहाँ से annotation tool bar पर जाएंगे यह दिख रहा है इस पर हमें radius का diameter का linear तो हमें radius का चाहिए भी इस पर क्लिक कर देंगे तो इसका radius दोस्ति यह चोटी अच्छरों में दिख लाएंगे यह कोई color करनी है जैसे आप देख रहे हो यह हमारी color में दिख रहे हैं यह yellow color का दिख रहा है इसका setting करने के लिए हम de-enter करेंगे और modify में जाएंगे यहां से lines में जाएंगे lines का color चेंज करने के लिए हम यह लिखा हुआ है line type color लिखा हुआ है यहां पर जाएंगे red कर लेंगे red हो गया हमारा और इसे हम 0.625 है तो one कर लेंगे टेक्स्ट में जाएंगे टेक्स्ट का color red है स्वरी यहां से टेक्स्ट का color यहां से white है तिसे हम yellow color कर लेंगे आप अपने अंसार रख सकते हैं जो भी आपको color रखना है टेक्स्ट हो गया symbol arrow पे जाएंगे यह 2.5 है इसे हम 3 कर लेंगे फिट पे जाएंगे arrow पे click कर लेंगे और place text manually पे click कर लेंगे हमने text देख लिया symbols देख लिया और lines देख लिया अब हम यहां से okay कर देंगे इसे close कर देंगे अजय से मने डाइमेंज से यह आ गया इसके click करेंगे इसका देंगे इस आर को click कर लेंगे इसका में सो जाएगा और यह वाले आर को click करेंगे ति यह सो जाएगा इंटर करके इधर जाएगे इसका सो कर देंगे हम इसका सो कर देंगे इसका सो कर देंगे इसका हमने सो कर दिया है ये वाले को डिलीट कर देते हैं जिसका सो कर देंगे और ये लाइन भी सो कर देंगे इनका भी अब यहां से हम चूच करेंगे लिनियार ये जो मीड़ पॉइंट और ये मीड़ पॉइंट को ये पॉइंट की डिस्टेंस हम चूच कर देंगे ये लाइन घूच ये वाले मीड़ पॉइंट से याई ये शो कर देंगे दरका भी कर देंगे हमने dimension mention कर दिया है अब हम यह वाली बाग का बच्चा हुआ है यहां से हम देंगे linear यह मेंशन कर देंगे और यह मेंशन भी कर देंगे यह एक साथ ही होगे एक को डिलीट मार देते हैं इस तरह से हम dimension सारे mention कर देंगे और ड्राइंग रेडियो हो जाएगा अन्यवाद दोस्ते